हेलो दोस्तों, Tax4wealth में आपका स्वागत है। मैं हिमांशु कुमार पूरे दिन की Financial News के साथ। तो सबसे पहले मार्केट की बात करते हैं। मार्केट आज ग्रीन रहा, सेंसेक्स 232 पॉइंट और निफ्टी 65 पॉइंट ऊपर रहा। ये बहुत से स्टॉक में काफ़ी उछाल रहा है, काफ़ी शेयर्स नीचे भी रहे, आईटीसी 5% तक नीचे रहा। इधर एसबीआई की अगर बात करें तो एसबीआई ने एक पीआर एजेंसी हायर की है ताकि उनकी ब्रांड बिल्डिंग हो सके, क्योंकि कल एसबीआई 52 वीक के लो पे था, तो उन्हें लगता है कि उन्हें एक ब्रांडिंग की ज़रूरत है और उसके लिए उन्हें कंपनी भी हायर कर ली है। इधर होंडा ने अपना जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट था वो स्टार्ट कर दिया, लेकिन उनका कहना है कि उनके पास मैन पावर नहीं है। जिस हिसाब से उन्हें मैन पावर चाहिए वो मैन पावर आज अवेलेबल नहीं है उनके फैक्ट्री के लिए, तो उनको इसकी वजह से परेशानी हो रही है। इधर रॉयल इनफील्ड जो बुलेट जो सबसे उसकी मेन प्रोडक्ट है, उन्होंने अपने जो मैन्युफैक्चरिंग थी चेन्नई की उसे भी रिस्टोर कर दिया, रिस्टार्ट कर दिया है। साथ के साथ 120 उनके जो आउटलेट्स थे लगभग उसको रीस्टार्ट कर दिया, वहाँ पे गाड़ी की डिलीवरी बुकिंग स्टार्ट हो चुकी है। इधर तरुण बजाज जी को डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है रिजर्व बैंक सेंट्रल बोर्ड का, वो आज डायरेक्टर अपॉइंट हुए भारत सरकार की तरफ से। इधर एक अच्छी खबर है GSTR 3B को लेके गवर्नमेंट ने एक नया नोटिफिकेशन ला दिया है कि अगर आपकी कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, किसी तरह की कोई सेल परचेज नहीं है, नील की रिटर्न है, तो आप मोबाइल EVS के थ्रू आप रिटर्न फाइल कर सकते हैं। उसका उन्होंने प्रोसीजर दिखाया बताया हुआ है, उसके थ्रू आप बिना परेशान हुए आप रिटर्न फाइल कर सकते हैं। इधर बात करें तो रेस्टोरेंट यूनियन का कहना है कि वो अपना एक डिलीवरी प्लेटफॉर्म इस्टेब्लिश करना चाहते हैं ताकि जोमैटो और स्विगी से फाइट कर सके, क्योंकि उनकी जो डिपेंडेंसी है उस पर बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो उस डिपेंडेंसी की वजह से रेस्टोरेंट का मानना है कि इस तरह से काम होना चाहिए। इधर आरोग्य सेतु जो ऐप है उन गवर्नमेंट का कहना है कि लगभग 9 करोड़ लोगों ने डाउनलोड कर लिया है। इसको लेके अभी बहुत बड़ी खबर आ रही थी, इसमें डेटा लीक और प्राइवेसी को लेके बहुत तरह के इश्यूज आ रहे थे। गवर्नमेंट ने आज रविशंकर प्रसाद जी जो इसके मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेटा पूरी तरह से सिक्योर्ड है और लगभग 9 करोड़ लोग इसे यूज़ कर रहे हैं। इधर केरला में जो बाहर गल्फ और अदर कंट्री में जो लोग थे वहाँ के एयरपोर्ट तैयार है कि बाहर से लोग आ सकें और वहाँ पे लैंड कर सके। उसके पूरी प्रोसीजर और उसका जो भी SOPs था उसे बना दिया गया है। साथ के साथ ये भी कहा गया है कि 14 दिन का क्वारंटाइन जो भी लोग बाहर से आएंगे उन्हें रहना ही पड़ेगा, ये मैंडेटरी है एक तरह से, तो अच्छी पहल है कह सकते हैं। इधर जेट एयरवेज की COC की मीटिंग जो है वो वेडनेसडे की को होने वाली है। सीओसी की मीटिंग जो क्रेडिटर्स होते हैं उनकी मीटिंग है, ये बैंक्रप्सी कोर्ट के अंतर्गत कहा जाता है। तो वहाँ पे इनकी सीओसी की मीटिंग होने वाली है और इसके पे बहुत तरह का डिसीजन हो सकता है कि लेने वाले हैं। इधर चाइना ने थोड़ा एग्रेसिव हो गया और उन्होंने यूएस सेक्रेटरी मिस्टर माइक को कहा है कि अगर आपके पास ये एविडेंस है कि कोविड-19 वुहान के लैब से लीक हुआ या बना है, वो एविडेंस दें, रादर कि आप हर दिन कुछ कुछ बोल के और टैरिफ ऊपर नीचे कर रहे हैं। उसको लेके चाइना ने बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट किया है और उन्होंने कहा है कि आप इसके एविडेंस दें। इधर इटली का भी कहना है कि उन्होंने वैक्सीन डेवलप कर लिया है और उसकी फाइनल टेस्टिंग चल रही है, हो सकता है कि बहुत जल्दी उस प्रोडक्ट को लेके वो मार्केट में आ सकते हैं। साथ के